Hi everyone, welcome back to my channel foodie Namaste. आज मैं आई हूँ आपके लिए बची हुई रोटियों से बहुत ही टेस्टी नाश्ता बनाने के लिए। तो चलिए फ्रेंड्स, देखिए मैंने क्या लिया हुआ है। मैंने बची हुई दो रोटियाँ ले ली हैं। फ्रेंड, जनरली हम सबके घर में लंच या डिनर में रोटियाँ बच ही जाती हैं, तो सोचा आज उसी से कुछ रेसिपी शेयर की जाए आपके साथ में। तो चलिए सबसे पहले रोटियां ले लेंगे और इनको नाइफ़ की हेल्प से कट कर लेंगे। तो मैंने बीच में से दो पार्ट पहले कर लिए हैं और फिर इनके दो पार्ट और करूँगी। ये देखिए दोनों रोटी के दो दो पार्ट हो गए हैं। अब बीच में से एक एक पार्ट और करेंगे, मतलब एक रोटी के चार पीस हमें करने हैं। तो चलिए सभी रोटी के पीस कट कर लेते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, इस रोटी का नाश्ता आपको बहुत ही टेस्टी लगेगा। आप मेरी वीडियो देख के ज़रूर ही ट्राई करेंगे, मैं गारंटी लेती हूँ इस बात की। तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं, वीडियो में अंत तक बने रहिए। तो सबसे पहले ले लेंगे उबले हुए आलू। मैंने दो उबले हुए आलू ले लिए हैं और इनको मैश कर लेंगे। तो आप मैशर से भी कर सकते हैं, स्पून की हेल्प से भी कर सकते हैं। तो इनको अच्छे से मैश कर लेंगे, कद्दूकस भी चाहें तो आप कर सकते हैं, जैसी आपकी मर्ज़ी। तो चलिए मैंने देखिए इसको अच्छे से मैश कर लिया है फोक की मदद से। अब बस इसमें कुछ मसाले डालने होंगे। सबसे पहले डाल देंगे कटी हुई हरी मिर्च। मिर्च आप अपनी इच्छा अनुसार जैसा चाहें वैसा डालें। और हरा धनिया डाल देंगे। अब थोड़ा सा जीरा डाल देंगे। अब इसके बाद कुटी हुई लाल मिर्च डाल देंगे। अब थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल दिया मैंने और थोड़ा सा गरम मसाला। मसाले अपनी आवश्यकता अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं। स्वाद अनुसार नमक डाल देंगे। अब ये अमचूर पाउडर डाल देंगे एक चम्मच और थोड़ा सा चाट मसाला। चाट मसाले टेस्ट बहुत ही चटपटा आता है। तो फ्रेंड्स इस सबको मिक्स कर लेंगे अच्छे से। मिक्स करते हुए अच्छे से इसको मसाले में और आलू को मिक्स करके स्मूथ सा बिल्कुल पेस्ट बना लेंगे। तो देखिए आलू का मसाला तैयार हो गया और एक तरफ साइड में रख देंगे। अब ले लेंगे एक बोल और बोल में डाल लेंगे आधा कटोरी के लगभग बेसन। तो चलिए मैं क्या बना रही हूँ, बेसन में डालती हूँ थोड़ा सा अजवाइन। अजवाइन बहुत ज़रूरी होती है बेसन के डाइजेस्ट करने के लिए। थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर डाल दिए, थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल दिया है, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दिया है और थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक। नमक थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि आलू में भी नमक डाला है। अब थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एक बैटर तैयार करना हमें। तो चलिए इसको बना लेते हैं। देखिए अभी काफ़ी थिक है ये। थोड़ा थोड़ा पानी डालेंगे, एकदम से पानी नहीं डालें फ्रेंड्स। अब देखिए इसका स्मूथ बैटर बना करके बिल्कुल तैयार कर लेंगे। ये देखिए ना ये बहुत पतला है और ना गाढ़ा है, ऐसे ही मीडियम फ्लो का हमें बैटर चाहिए। तो चलिए आगे बढ़ते हैं रेसिपी में। अब ये रोटी के जो पीस कट किए थे हमने, इनको रख लेंगे। एक पीस उठाएंगे अपना और ये जो आलू का मसाला बनाया था फ्रेंड्स, इसको इस रोटी पर एक साइड से लगाएंगे। और देखिए इसको एक साइड से लगाते हुए रोटी को फोल्ड करेंगे ट्रायंगल शेप में।
देखिए कितने अच्छे से ट्रायंगल शेप में ये फोल्ड हो गया है तिकोने आकार में, और इसको चिपका देंगे। आलू की मदद से ही आसानी से चिपक भी जाता है। तो देखिए समोसे स्टाइल का ये बनके तैयार हो रहा है। देखिए तिकोना शेप भी है, आलू का मसाला भी है और रोटी का है, तो बहुत ही हेल्दी है। आप इसे ज़रूर बनाइए फ्रेंड्स। देखिए कितनी आसानी से आलू का मसाला इसमें पेस्ट हो जा रहा है और इसी तरह बना करके ये पीस रख लेंगे। तो चलिए मैं सारी रोटियों के पीस बना लेती हूँ। फ्रेंड्स देखिए सारी रोटी मैंने इस तरह आलू लगा करके बना के पीस रख लिए हैं। ये अपना नाश्ता तैयार हो गया है। चलिए देखिए, देख लीजिए कितनी आसानी से बन गया है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं रेसिपी में। अब जला लेंगे गैस को और रख देंगे एक पैन। तो पैन को अच्छे से गर्म होने देंगे। अब पैन में डाल लेंगे ऑयल। तो मैंने सरसों का ऑयल लिया है, आप जो Cooking ऑयल यूज़ करते हैं फ्रेंड्स वो यूज़ कर लें। मैं ये शैलो फ्राई ही करूँगी, डीप फ्राई नहीं करूँगी। थोड़ा हेल्दी ही बनाना चाहती हूँ नाश्ते को। तो चलिए अब ये जो बेसन का घोल तैयार किया था उसमें ये अपना नाश्ता एक एक पीस उठा करके डिप करेंगे फ्रेंड्स, और इसका बैटर धीरे से नीचे गिरा देंगे। एक्स्ट्रा जो बेसन है उसको नीचे गिरा देंगे और बड़े आराम से धीरे धीरे गरम तेल में छोड़ते जाएंगे। देखिए एक मैंने डाल दिया, मैं दूसरा भी उठा के डिप करती हूँ और इसको भी डाल दूँगी। बड़े आराम से देखिए ये बन रहा है। ये देखिए चार पीस मैंने डाल दिए हैं। एक साथ ज़्यादा पीस ना डालें फ्रेंड्स, जितने आपके कढ़ाई या पैन में आ सकें उतने ही डालें। और चलिए इसको एक तरफ से अच्छे से पकने देते हैं। अब ये देखिए एक तरफ से हल्का पक गया है तो मैंने इसको पलट दिया है। चलिए इस तरफ से उलटते पलटते इसको सेंक लेंगे। हमें इसे गोल्डन ब्राउन होने तक सेकना है फ्रेंड्स। ये नाश्ता बहुत ही करारा बनेगा और किसी को पता नहीं चलेगा कि रोटी से फ्रेंड बनाया है। आप किसी को भी खिलाएंगे, अपने फ्रेंड्स को, मेहमानों को या घर में बच्चों को, तो वो बता ही नहीं सकेंगे रोटी से ये नाश्ता तैयार हुआ है। आप जब बनाएंगे तभी आप ये समझ पाएंगे कितना टेस्टी बना है। चलिए फ्रेंड्स ये सिक चुके हैं अच्छे से, गोल्डन ब्राउन हो गए हैं, तो इनको निकाल लेते हैं एक एक करके पेपर नैपकिन पे, जिससे एक्स्ट्रा ऑयल है वो भी इनका निकल जाए। ज़्यादा ऑयल फ्रेंड्स इन्होंने नहीं सोक किया है, बहुत अच्छे से बन के तैयार हुए हैं, बिल्कुल करारे क्रिस्पी। मैं दूसरा बैच भी डाल ले रही हूँ। देखिए आराम से बेसन में डिप करते हुए और बेसन को नीचे गिरा देंगे एक्स्ट्रा वाला जो होगा फ्रेंड्स, और आराम से स्पून की हेल्प से डालते जाएंगे। देखिए उलट पुलट देंगे, जैसे पहला वाला बैच सेका था वैसे ही मैं दूसरा भी सेक ले रही हूँ। बहुत ही जल्दी पाँच दस मिनट में फ्रेंड्स ये नाश्ता बन के तैयार हो जाएगा। और देखिए सभी को पसंद भी आएगा, मैं गारंटी से कहती हूँ। तो आप एक बार मेरे कहने से ये नाश्ता ज़रूर ट्राई करें, बहुत ही टेस्टी है। चलिए फ्रेंड्स नाश्ता बन के तैयार हो गया है।
अब चलते हैं, अपनी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो मैंने प्लेट ले ली है सर्विंग और उसमें नाश्ते को रख लेते हैं। तो देखिए, देखने से कितना अट्रैक्टिव लग रहा है। अब इसको आप मनचाही अपनी चटनी, केचप जिससे भी सर्व करिए, मैंने केचप रख दिया है। फ्रेंड्स, ये बहुत ही टेस्टी नाश्ता बन के तैयार हो गया है। जब बच्चे कभी-कभी सब्ज़ी रोटी खाने से मना कर देते हैं, आप इस नाश्ते को बना के उनको दे देंगी, वो फटाफट से खा लेंगे और बहुत तारीफ़ करेंगे आपकी। फ्रेंड्स, अगर आपको आज की रेसिपी मेरी पसंद आती हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें, शेयर कर दें, कमेंट कर दें। चैनल पे अगर पहली बार आए हों तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखिए फ्रेंड्स, मैं नाश्ते को कट करके आपको दिखा रही हूँ, तोड़ करके हाथ से। ये देखिए अंदर की फीलिंग देखिए कितनी गजब की है मसाला आलू ये। और इसको डिप करिए और खाइए और अपने फ्रेंड्स फैमिली सभी को खिलाइए। फ्रेंड्स, आई होप आपको आज की रेसिपी ज़रूर से पसंद आई होगी। तो प्लीज़ अगर फ्रेंड्स वीडियो पसंद आ रही हो तो प्लीज़ लाइक करें बगैर बिल्कुल ना जाएं, लाइक तो बनता ही है। फ्रेंड्स, मिलेंगे आपसे फिर एक नई रेसिपी में अगले वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। Bye bye.